तो चलो दोस्तों, ये लाजवाब सा चीज़ी pasta macaroni घर पर हम बनाने का तरीका देख लेते हैं, जो बनाना बहुत ही आसान है, जिसमें हमने ढेर सारे वेजिटेबल यूज़ किया हुआ है। तो इसको देखने के बाद बच्चे तो क्या, बड़ों को भी दिल थामना मुश्किल हो जाएगा। इतना अट्रैक्टिव सा माउथ मेल्टिंग ये Macaroni बनी है। तो चलिए अब इसकी हम रेसिपी जान लेते हैं। तो सबसे पहले ले लेते हैं हम एक पैन और पैन में डाल लेते हैं ढेर सारा पानी, क्योंकि Macaroni को उबालने के लिए अच्छा खासा पानी लगता है। उसमें डाल देंगे थोड़ा नमक और तेल, जिससे हमारी Macaroni आपस में ना चिपके, क्योंकि जब भी हम pasta नूडल्स बनाते हैं तो बॉईल करने की प्रोसेस में ये बिल्कुल भी ना भूलें तेल डालना। तो इस तरह से डाल लेना है और इसको भी कवर कर कर हमें अच्छे से 5 से 10 मिनट तक पकाना है। 10 मिनट के बाद देखते हैं तो क्या यहाँ हमारी Macaroni अच्छे से गल गई है। देखिए अच्छे से यहाँ कुक हो गई है। तो अब हम इसको पानी से बाहर निकाल लेते हैं। आप या तो कोई स्ट्रेनर पर रखकर डायरेक्टली डाल लो या फिर इस तरह से किसी को पानी के उसको बाहर निकाल लो, बात तो एक ही है ना। तो फिर चलो अब उसको निकाल लिया, दूसरा पैन रख लेते हैं। अब पैन में डालते हैं हम तेल। तेल डालने के बाद डालते हैं वेजिटेबल। वेजिटेबल तो देख लो, वेजिटेबल में लिया है कटा हुआ प्याज और कटा हुआ टमाटर, गाजर और कैप्सिकम यानी शिमला मिर्ची। और ये pasta masala हो तो चलेगा, ना हो तो भी चलेगा। जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाता है तो सबसे पहले डालेंगे कटा हुआ प्याज और साथ में कटा हुआ गाजर भी हम साथ ही ऐड कर लेंगे और साथ में डाल लेंगे हम उसमें कटी हुई शिमला मिर्ची। ये तीनों भी एक ही कैटेगरी के हैं तो इनको तीनों को एक ही साथ पकाएंगे हम। इनको सबको डालने के बाद अच्छे से हमें 2 से 3 मिनट तक इसको कुक करना है। 2 से 3 मिनट होने के बाद में अब उसमें हम मसाला वगैरह ऐड कर लेंगे। तो हम सबसे पहले डालेंगे नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक डालने के बाद में थोड़ा सा जिंजर गार्लिक का पेस्ट यूज़ किया है मैंने। आप अगर चाहो तो उसको कद्दूकस करके या फिर क्रश कर कर भी डाल सकते हो, उससे और थोड़ा ज़्यादा स्वाद बढ़ जाता है। तो हमने यहाँ जिंजर गार्लिक का पेस्ट अवेलेबल था तो वही ऐड कर लिया। ये डालने के बाद में अच्छे से भूनना है और जब वो भुने जाए तो हम टमाटर ऐड कर देंगे। उसी के साथ हमने ये मिर्च ऐड की हुई है। तो यहाँ हमारी मिर्च में आधा स्पून हमारी नॉर्मल मिर्ची थी और आधा टीस्पून हमारी शिमला मिर्ची थी, जिससे हमारे pasta या Macaroni को बहुत अच्छा रेड कलर आएगा। तो इस तरह डालना है और उसको हम 5 मिनट के लिए कवर कर देंगे। 5 मिनट बाद देखते हैं तो हमारे टमाटर और बाकी सारे वेजिटेबल अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। उसके ऊपर डाल देंगे हम टमाटो का सॉस, जिससे हमारी Macaroni बहुत ही चटपटी और यम्मी सा फ्लेवर लेकर आएगी। तो ये डालने के बाद में अच्छा सा हम उसको मिला लेंगे ताकि ये सारा मसाला और टोमेटो सॉस एक दूसरे में मिक्सअप हो जाए। तो इस तरह से हमें उससे चला लेना है। अब हम ऐड कर लेते हैं मसाला, जो कि बहुत अच्छा टेस्ट लाता है, लेकिन don't worry, अगर ना हो तो आप मैगी मसाला भी यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह से मसाला डालने के बाद में हमें इसको भी अच्छे से मिक्सअप कर लेना है और फिर उसमें बॉईल किया हुआ हमने ये Macaroni ऐड कर लेंगे। तो देखिए इसको हमने अच्छे से डाल लेना है और मस्त इसको भी अच्छे से इस दूसरे में मिला लेना है। तो इस तरह से हमें थोड़ा सा स्पून चला लेना है और अभी इसको हम थोड़ा सा चलाने के बाद थोड़ा सा इसमें चीज़ ऐड कर देंगे, जो कि ऑप्शनल है। आपके पास अवेलेबल हो तो बेशक डालिएगा, ना अवेलेबल हो तो चीज़ के बगैर भी pasta बहुत ही बढ़िया बन जाता है। तो हमारे पास अवेलेबल था तो हमने थोड़ा सा उसमें चीज़ डाल दिया है, इस तरह से स्लाइस कर कर। तो इस तरह से डाल देना है हमें और फिर उसको थोड़ी देर के लिए हम झाँक के रखेंगे, जिससे क्या होगा ना, हमारा चीज़ अच्छे से मेल्ट हो जाएगा और हमारा pasta देखिए कैसा चीज़ी बन गया है। इस तरह से थोड़ा कवर करने के बाद में जो अच्छा सा हमारा चीज़ है अच्छा खासा मेल्ट हो गया है और इस तरह से हमें उन सबको मिक्स कर लेना है। यहाँ बेहतरीन pasta हमारा रेडी हो जाता है। अब आ जाते हैं हम इसकी सर्विंग की प्रोसेस में। तो सर्विंग के लिए एक प्लेट लिया है हमने और देखिए कितना गर्मा गर्म pasta, कितना लाजवाब और कितना माउथ मेल्टिंग दिख रहा है। और उसके ऊपर चीज़ डालने के बाद तो पास्ते में चार चांद लग जाते हैं। इसके बाद जब भी आप आगे कभी pasta बनाओगे तो चीज़ थोड़ा तो इस्तेमाल करके देखिए, उसका टेस्ट एक अलग ही लेवल पर पास्ते को ले जाता है। तो दोस्तों रेसिपी तो ज़बरदस्त लगी है, बेशक दिखने में अट्रैक्टिव है और इसको देखने के बाद मुझसे तो रहा नहीं जा रहा है, मैं तो चली इसको टेस्ट करने के लिए। आपको भी रेसिपी पसंद आई है तो लाइक एंड शेयर कीजिए दोस्तों, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप मुझे
प्यारे प्यारे कमेंट्स करते हो और लाइक करते हो। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ में, एक नए दिन में और एक नए तरीके के साथ। तब तक के लिए बाय बाय गाइस।